अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको हमेशा दोस्तों फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज के वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है काफ़ी बुरी खबर है, क्योंकि साथियों एक इजिप्शियन कपल यानी मिस्र के रहने वाले हस्बैंड वाइफ की वहाँ पे मौत हो गई है दोस्तों एक्सीडेंट की वजह से। खबर दोस्तों ये है कि ट्रैफिक एक्सीडेंट वहाँ पे हुआ है फहील एरिया में, दो गाड़ियों के बीच में दोस्तों शायद वहाँ पे कोलाइजन हुआ है यानी टक्कर वगैरह हुई, जिसके वजह से दोनों वहाँ पे बीवी की और शौहर की दोनों की मौके पे ही मौत हो गई थी। फिलहाल दोस्तों जल्दबाजी में वहाँ पे जल्दबाजी में दोनों को उठा के वहाँ पे हॉस्पिटल वगैरह ले जाने की कोशिश की गई थी, पर हॉस्पिटल जाने के बाद ये मालूम चला है कि दोनों की वहीं पे मौके पे ही मौत हो चुकी थी। फॉरेंसिक डिपार्टमेंट दोस्तों बॉडी की जांच कर रही है। कोई रिपोर्ट वैसे दोस्तों आती है तो मैं आप तक शेयर जरूर करूंगा, पर एक्सीडेंट के दौरान ही दोस्तों उन लोगों की वहीं पे मौके पे ही मौत हो चुकी थी। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। खबर दोस्तों आ रही है CAIT के तरफ से। CAIT कहा जाता है central agency of information technology, यानी साइबर क्राइम वाले जो होते हैं ये डिपार्टमेंट, उसे रोकने के लिए उनके तरफ से दोस्तों आ रहा है। तो साथियों साइबर क्राइम को लेकर हमेशा मैं आपको बताता हूं, लोगों को सावधान रहने के लिए कहा जाता है इस सभी तरह के फ्रॉडस्टर के लिए बचने के लिए। किसी भी तरह का बैंक वगैरह से मैसेज वगैरह आता है तो आपको किसी भी दोस्तों क्लिक नहीं करना है, कोई पर्सनल जानकारी आपको नहीं देना है। तो साथियों एक आंकड़ा निकाला गया है कि 2021 तक लगभग सिक्स ट्रिलियन यूएस डॉलर का दोस्तों अब तक कुवैत में नुकसान हो चुका है। दोस्तों सिक्स ट्रिलियन डॉलर यानी वो लोग जो है वो किसी न किसी तरीके से वो लोग ठगी कर चुके हैं। और एक अंदाज़ा ये भी लगाया जा रहा है कि 2025 आते आते ये 10 ट्रिलियन यूएस डॉलर दोस्तों ये हो जाएगा। तो इससे अब अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना ज़्यादा वहाँ पे फ्रॉड का काम वहाँ पे दोस्तों लोगों के द्वारा वहाँ पे किया जाता है। इसलिए मैं बार बार आपको कहता हूँ कि इन सभी चीज़ों से आपको बचना चाहिए। कभी भी किसी पे विश्वास मत कीजिए। कभी भी कोई मैसेज वगैरह कुछ भी आता है तो आप डायरेक्ट बैंक चले जाइए, तो ही आपके लिए ज़्यादा बेहतरी होगी। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से आ रही। तो मिनिस्ट्री की तरफ से दोस्तों एक डिसीजन लिया गया है कि वहाँ पे जितने भी मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से वहाँ पे जितने भी दोस्तों वहाँ पे कुवैत में जो मेडिसिन वगैरह है वो काफ़ी ज़्यादा हाई मिल रहा है एक्सपर्ट लोगों के लिए, क्योंकि साथियों कुवैत की जो करेंसी है वो काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा दोस्तों वैल्यू ज़्यादा होती है, तो इंडिया पाकिस्तान के लोगों के लिए काफ़ी कम लगता है। तो वहाँ पे मेडिसिन खरीदने में काफ़ी ज़्यादा उन लोगों को कठिनाइयाँ होती क्योंकि दाम काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसीलिए दोस्तों एक्सपर्ट लोगों के लिए हो सकता है दवाइयों वगैरह में कुछ छूट बहुत ही जल्दी दिया जाएगा। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही साथियों सुबैया एरिया से आ रही है। तो सुबैया एरिया से साथियों ये वहाँ के लोगों के द्वारा ये बताया गया है कि वहाँ पे जो फूड ट्रक होता है यानी खाने पीने की जो चीज़ें जो आती है उसका इंतजामात जो है वो बिल्कुल सही नहीं है। तो उसी को लेकर दोस्तों वहाँ पे इंतजामात को सही वहाँ करने के लिए कहा गया है ताकि लोगों को जो दिक्कतें वगैरह होती हैं वो दिक्कतें ना हो खाने पीने चीज़ों के लिए। अगली जो खबर दोस्तों हमारे साथियों बहुत ही बड़ी खबर है। खबर दोस्तों ये है कि एक माँ ने अपने बॉयफ्रेंड के साथ मिलके उनने तीन बच्चों को वो टॉर्चर करती थी, जिसके बाद किसी के द्वारा कंप्लेन किया गया या फिर बच्चों के द्वारा ही कंप्लेन किया गया गया और बच्चों को हॉस्पिटल ले जाया गया तो मासूम मालूम चला दोस्तों काफ़ी इंजरी यानी चोट घाट देखने को रिपोर्ट में आया है, जिसके बाद उसके माँ को और उसके बॉयफ्रेंड को दोनों को गिरफ्तार कर लिया गया है और टॉर्चर करने का अपने बच्चों पे आरोप लगा है और गिरफ्तार कर कर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। दोस्तों ये कुछ खबरें थी, कुछ अपडेट्स थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते दोस्तों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक अल्लाह हाफिज़, जय हिंद एंड टेक केयर।